हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Angreji Academy में। दोस्तों देखिए, आज के इस सेशन के अंदर हम राजस्थान के प्रमुख पार्क, कॉम्प्लेक्स और औद्योगिक केंद्र का डिस्कशन करेंगे। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है और यहाँ पे औद्योगिक केंद्र हैं, कॉम्प्लेक्स हैं, पार्क हैं, इनसे संबंधित कंफर्म दो या तीन प्रश्न आपकी एग्जाम में पूछे जाएंगे। चाहे एग्जाम कोई भी हो, किसी भी प्रकार का एग्जाम हो, राजस्थान का जीके से संबंधित जहां पर भी बात आती है तो वहां पे जो पार्क है, कॉम्प्लेक्स है, औद्योगिक केंद्र है, उनसे संबंधित दो या तीन प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए पहला है hardware technology park. Hardware technology park है वो कुकस जयपुर। देखिए हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर क्या होता है दोस्तों? हार्डवेयर जिसको अपन टच कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर जिसको अपन क्या नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, ठीक है ना, ये होता है। तो हार्डवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है वो कुकस जयपुर के अंदर है। सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है वो कनकपुरा जयपुर के अंदर है। दोनों के अंदर ये आपको याद रखना है, हार्डवेयर कुकस, सॉफ्टवेयर कनकपुरा। आगे आता है आपका जेम्स एंड ज्वेलरी पार्क है वो सीतापुरा, ज्वेलरी सीतापुरा, ज्वेलरी सीतापुरा, ठीक है, है तो जयपुर में ही सारे के सारे, लेकिन कुकस, कनकपुरा, सीतापुरा, ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आपका आता है ऑटोमोबाइल पार्क है वो भिवाड़ी अलवर में। ऑटोमोबाइल से संबंधित जो भी काम है वो भिवाड़ी अलवर, ठीक है, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ऑटोमोबाइल है वो मोबाइल भिवाड़ी, ऐसे याद रखना, मोबाइल भिवाड़ी, ठीक है, इस तरह से आपका है, ये अलवर के अंदर है। आगे आता है आपका निर्यात संवर्धक पार्क। निर्यात संवर्धक पार्क सीतापुरा जयपुर में है, बोरानाड़ा जोधपुर में है और नीमराना अलवर में है। ये तीन आपको याद रखना, क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ सकता है आपको, निर्यात संवर्धन पार्क नियमों में से कहाँ नहीं है, तो नहीं है कि बात जहां पे आएगा वो तीनों आपको दे देगा ऑप्शन में और चौथा दूसरा दे देगा। तो याद रखना दोस्तों, वो जो चौथा होगा वो क्या नहीं होगा आपके उसमें नहीं है वहां पर, वो आपका आंसर हो जाएगा। तो सीतापुरा, बोरानाड़ा और नीमराना निर्यात संवर्धक पार्क। आगे आता है सिरेमिक कॉम्प्लेक्स, सिरेमिक खारा, खारा बीकानेर में, सिरेमिक खारा, ऐसे याद रखना, सिरेमिक खारा, ऐसे आपको थोड़ा सा ऐसे आपको टिप्स बना के करना पड़ेगा। तो सिरेमिक खारा ये कहाँ पे है? बीकानेर। सिरेमिक खारा, सिरेमिक खारा बीकानेर, इस तरह से आपको थोड़ा सा टिप्स बना के याद करना पड़ेगा। नेक्स्ट आपका आता है सूचना तकनीकी पार्क जयपुर में, सूचना जयपुर, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है आपका floriculture complex Bhiwadi Alwar, floriculture Bhiwadi, ठीक है। पुष्प पार्क कुसखेड़ा अलवर, ये काफी बार पूछा हुआ है। पुष्प पार्क है वो कुसखेड़ा अलवर में। अप्रैल पार्क जगतपुरा जयपुर में। होजियरी पार्क चिंपकी अलवर में। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपकी एग्जाम के, बार बार में काफ़ी बार पूछे भी गए हैं और आपको इनको याद करके रखना है क्योंकि इनसे संबंधित कंफर्म दो या तीन प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं।
ऊन कॉम्प्लेक्स ब्यावर में, ऊन कॉम्प्लेक्स ब्यावर और बीकानेर में, दो जगह पे है। लघु खनिज कॉम्प्लेक्स, लघु खनिज कॉम्प्लेक्स दौसा, राजसमंद और करौली, दौसा राजसमंद लघु खनिज, दौसा राजसमंद करौली, दौसा राजसमंद करौली, कौन सा? लघु खनिज कॉम्प्लेक्स, लघु खनिज कॉम्प्लेक्स, ये याद रखना। इस तरह से आप बार बार में रिपीट करोगे, बोलोगे तो निश्चित रूप से आपके याद हो जाएगा। स्टोन पार्क सी डॉट डॉस आयामी पत्थर, देखिए ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिस्नोदा धौलपुर में, मंडोर जोधपुर में, सिकंदरा दौसा में, कौन सा स्टोन पार्क है वो यहाँ पे इन इन जगह पे है, याद रख लेना। Agro food park Kota, Jodhpur, Shri Ganganagar और अलवर, कौन सा? एग्रो फूड पार्क, ठीक है। अर्थ स्टेशन सीतापुरा जयपुर में है, अर्थ स्टेशन कहाँ पे है? सीतापुरा जयपुर में है। आगे आता है आपका चरम, चमड़े से जो है मानपुरा माचेड़ी, यहाँ की जूतियां है ना, यहाँ पे मानपुरा माचेड़ी चर्म उद्योग है वो मानपुरा माचेड़ी जयपुर। बिजली के मीटर जयपुर मेटल्स जयपुर, यानी कि बिजली के जो मीटर बनते हैं वो जयपुर मेटल्स, ठीक है। Shriman tower industries, Shriman tower industries Jaipur, Jayashree जगह का नाम है, तो Jaipur Shriman tower Jaipur. Simco wagon factory Bharatpur, ये काफी बार पूछा गया है, सेकंड ग्रेड में पूछा गया है। सिमको वैगन फैक्ट्री कहाँ है? भरतपुर में है। सिमको वैगन फैक्ट्री कहाँ पे है? भरतपुर में है, ये याद रख लेना इसको अच्छे से, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आपका आता है केबल इंडस्ट्री। केबल कहाँ भाई? केबल वाला पीपलिया कला, पाली और कोटा। केबल इंडस्ट्री कहाँ है? पीपलिया कला, पाली और कोटा में। National ball and bearing company Jaipur, ball and bearing Jaipur, ball and bearing Jaipur. Rajasthan electrical corporation, electrical corporation Jaipur में आता है, ठीक है। राजस्थान टेलीफोन उद्योग, तो टेलीफोन वाला भिवाड़ी अलवर, टेलीफोन उद्योग कहाँ पे है? भिवाड़ी अलवर में है। आगे है दोस्तों instrumentation limited Kota, instrumentation limited Kota के अंदर है। फ्लोर्स फार्स संयंत्र डूंगरपुर, एफ डी से याद कर लेना, एफ डी का मतलब फ्लोर्स फार्स, डी से डूंगरपुर, एफ डी ऐसे याद कर लेना आप लोग। टायर ट्यूब कांकरोली के अंदर है। टायर ट्यूब कहाँ पे है? कांकरोली के अंदर, ये भी काफी बार पूछा गया है ये वाला क्वेश्चन। खेल का सामान कहाँ बनता है? हनुमानगढ़ के अंदर बनता है। कृषि के औजार गजसिंहपुरा गंगानगर, गजसिंहपुरा गंगानगर कहाँ पे कृषि के औजार बनते हैं। आगे आता है आपका लोहे के औजार कहाँ बनेंगे भाई? तो लोहे के औजार नागौर के अंदर, लोहे के औजार नागौर के अंदर। पानी के मीटर, पानी वाले मीटर हैं वो कैस्टन मीटर हैं जयपुर और पाली के अंदर। बड़ी लाइन के जो वैगन है कोटा के अंदर, ठीक है, बड़ी लाइन वाले वैगन बनते हैं कहाँ पे? कोटा में। सल्फ्यूरिक एसिड प्लांट जो है, प्लांट कहाँ पे है? अलवर में है। सल्फ्यूरिक एसिड प्लांट कहाँ पे? अलवर में, ठीक है दोस्तों। ये ऐसे साथ साथ में आपको याद करते रहना है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है आपका अवंती स्कूटर्स। अवंती स्कूटर्स कहाँ पे है भाई? अलवर के अंदर है अवंती स्कूटर्स। और लीलैंड ट्रक, ये वाला काफी बार पूछा गया है। लीलैंड जो कंपनी है ना, जिनसे जो बड़े बड़े लंबे ट्रक बनते हैं, वो लीलैंड ट्रक कहाँ पे है? अलवर के अंदर है। Paper Jamotia mills, paper Jamotia mill कहाँ पे है? जयपुर के अंदर। माचिस के कारखाने, माचिस के पास आपके पास आती है ना, ठीक है, वो कहाँ की है? कोटा और जयपुर की। माचिस कहाँ पे? कोटा, जयपुर। और बीड़ी, बीड़ी बनाने, बीड़ी में, बीड़ी पीने वालों ध्यान रखना, टोंक और ब्यावर, दो जगह पे, टोंक और बीड़ी, टोंक, ब्यावर। Gayatri spinners Bhilwara, Gayatri spinners कहाँ पे? भीलवाड़ा के अंदर। ये जी हैं आपके सारे के सारे जो उद्योग है, इंडस्ट्री है, इनके कहाँ कहाँ पे सिचुएटेड है, ये आपको याद रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है यहाँ पे, ये निश्चित रूप से आपको दो या तीन क्वेश्चन है इनसे रिलेटेड पूछे जाएंगे। मलमल जो उद्योग है वो मथानिया जोधपुर। मलमल उद्योग कहाँ का? मथानिया। फूल उद्योग पुष्कर खमनोर, पुष्कर खमनोर। तांबे के बर्तन भीलवाड़ा में, पीतल के बर्तन जयपुर में। संगमरमर प्रोसेसिंग केंद्र संगमरमर किशनगढ़ और जो अजमेर के अंदर है किशनगढ़, ठीक है, ये संगमरमर प्रोसेसिंग के अंदर है वो किशनगढ़ के अंदर है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आपका आता है मालगाड़ी के डिब्बे। देखिए मालगाड़ी के डिब्बे कहाँ पे? अजमेर में बनते हैं। ट्रांसपोर्ट हब रेल मगरा राजसमंद, ये वाला पूछा गया है क्वेश्चन सेकंड ग्रेड में पूछा गया है। ट्रांसपोर्ट हब रेल मगरा राजसमंद, राजसमंद, ठीक है ना। Transport woollen complex, woollen complex Gohana Beawar और जैसलमेर, गोहना ब्यावर और जैसलमेर, कौन से? वुलन, ऊन वाले, ठीक है, क्या रखना, साथ साथ में दोहराते जाओ मेरे साथ में आप लोग। हैंडीक्राफ्ट, हैंडीक्राफ्ट वाले जो है ना, हैंडीक्राफ्ट कम टूरिज्म कॉम्प्लेक्स कहाँ पे है? जयपुर के अंदर। कृषि उद्योग के अंदर, कृषि से संबंधित जो उद्योग हैं, जो चीजें बनती हैं वो बीकानेर और जैसलमेर के अंदर, ठीक है। ऑटो सहायक पार्क वो होता है गिलोट अलवर में और सीतापुरा जयपुर के अंदर। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये, तो साथ साथ में आप याद करते जानो। आगे आता है आपका यहाँ पे ऑटो कंपोनेंट, ये वाला हो गया आपका ऑटो कंपोनेंट केवल एवं गारमेंट जोन्स है पाथरेडी अलवर। पाथरेडी अलवर के अंदर क्या आता है आपका? ऑटो कंपोनेंट और केबल, यहाँ केबल वाला है ना, cable, cable and garment zone, ठीक है, ये जो है आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका जापानी, जापानी जोन के नाम से बहुत फेमस है नीमराना, ठीक है ना, जापानी जोन, जापानी पार्क, जापानी कंपनियां लगी हुई है यहाँ पे, तो जापानी पार्क, जापानी जोन नीमराना अलवर। ताइवानी जोन नीमराना अलवर के अंदर, कोरियाई पार्क की भी नीमराना अलवर में। तीन चीजें हैं, बाहर की विदेशी कंपनी आके यहाँ पे अपना स्टेब्लिश कर रखी इंडस्ट्री है वो। Leisure city complex Atraul Jaipur, ठीक है ना। मार्बल मंडी कहाँ की है भाई? किशनगढ़ अजमेर, किशनगढ़ के अंदर मार्बल है खूब, अ, उसका प्रोड्यूस होता है, इसलिए मार्बल मंडी कहाँ पे? किशनगढ़ अजमेर में। साइबर पार्क, साइबर, साइबर से संबंधित जो पार्क है वो कहाँ पे है? जोधपुर के अंदर है। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों साइबर पार्क आ गया। हस्तशिल्प डिजाइन, हस्तशिल्प डिजाइन विकास शोध केंद्र कहाँ पे है भाई? जयपुर के अंदर। आयसर ट्रैक्टर के यहाँ के हैं अलवर, आयसर ट्रैक्टर ठक ठक करने वाला होता है ना, वो वाला कहाँ के? अलवर, आयसर अलवर, आयसर अलवर, ठीक है, ये वाले जो है ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों राजस्थान में मिनी विकास केंद्र कहाँ कहाँ है? मिनी विकास केंद्र तो सांगरिया जोधपुर के अंदर, हिंडौन सिटी करौली के अंदर, फालना पाली, बयाना भरतपुर, निवाई टोंक, गोगेलाव नागौर, खुशखेड़ा अलवर और कालसराव यहाँ पे कालरावास उदयपुर के अंदर। ये राजस्थान मिनी विकास केंद्र है। थोड़ा सा ये थोड़ा देख लेना, इसको रिपीट कर लेना, इनमें से कोई सा भी ना देखे या फिर कोई सा भी दे देखें, थोड़ा सा हमें, क्योंकि नौकरी का सवाल है, ये चीज़ें तो हमें देखनी पड़ेंगी, याद करनी पड़ेंगी। देश का सबसे संगठित व प्राचीन उद्योग सूती वस्त्र उद्योग। देखिए तो यहाँ पे सूती वस्त्र उद्योग की प्राचीन उद्योग है, ये काफी बार पूछा गया है, सेकंड ग्रेड के अंदर पूछा गया है। देश का सबसे संगठित व प्राचीन उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग है और सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग है वो भी सूती वस्त्र उद्योग है। सबसे ज्यादा रोजगार प्रदान करने वाला सूती वस्त्र किस पे आधारित है भाई? ये कृषि पर आधारित है। जिस तरह से निकलते हैं ना बिनौला वगैरह जो है, इनसे रुई बनती है, ठीक है, ये कपड़ा बनता है, इस तरह से आगे तक चलता जाता है। तो ये कृषि आधारित उद्योग है। कौन सा? सूती वस्त्र उद्योग है। आगे आता है दोस्तों आपका देश की पहली सूती वस्त्र मिल मुंबई उन्नीस सौ चौवन में। देश की पहली की बात कर रहे हैं अपन यहाँ पे। और राजस्थान की पहली सूत्र सूती वस्त्र मिल कौन सी? The Krishna mill limited Beawar. Krishna mill limited Beawar बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे पूछ लिया गया है ये, लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो सकता है। राजस्थान की देखिए देश की पहली सूत्र सूती वस्त्र मिल कहाँ पर है? मुंबई उन्नीस अठारह सौ चौवन। और राजस्थान की पहली सूती वस्त्र mill the Krishna mill limited Beawar. और राजस्थान की पहली सूती वस्त्र मिल कब स्थापित की गई? अठारह सौ नवासी में। कौन सी? The Krishna mill limited Beawar के अंदर अठारह सौ नवासी में इसकी स्थापना की गई। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन दोस्तों, इसको अपनी जुबान पे रख लो अगर नौकरी चाहिए तो। नौकरी लेनी है, इनको रटना है, क्योंकि पचास हज़ार रुपये से कम नहीं मिलेंगे आपको, ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम पचास हज़ार रुपये, और ज़्यादा तो आप जितना चाहो उतना अपने रैंक के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों ये सारी सारी चीज़ें जो है ना, ये आपको रटना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, ठीक है, लगे रहो इनको याद करने के लिए। यहाँ पे क्या कह रहा है कि 17 जून अठारह सौ नवासी में इसकी स्थापना सेठ दामोदर दास राठी के प्रयासों से ब्यावर में हुई थी। ये पॉइंट आपको याद रखना है। कौन सी सूती वस्त्र मिल है वो सेठ दामोदर दास राठी के प्रयासों से हुई थी, ये याद रखना, अठारह सौ नवासी में सत्रह जून। राजस्थान के एकीकरण के अंतिम चरण से पूर्व राजस्थान में कितनी सूती वस्त्र मिलें थी? सात। उस समय केवल ग्यारह वृद्ध उद्योग थे। ये पॉइंट आपको नोट करके रखना है। आगे देखिए दोस्तों, वर्तमान में राजस्थान में सूती वस्त्र मिलों की संख्या कितनी है? वर्तमान में तेईस है, जिसमें सत्रह तो निजी हैं, तीन सार्वजनिक है, तीन सहकारी हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना है, तीनों के तीनों। सत्रह निजी यानी कि निजी हाथों में है, ठीक है। सूती वस्त्र मिलों की संख्या कितनी है? तेईस है।
स्वतंत्रता के बाद स्थापित पहली सूती वस्त्र मिल, स्वतंत्रता के बाद की बात करें कोटा टेक्सटाइल 1956 में, कोटा टेक्सटाइल 1956 में। टेक्सटाइल किससे संबंधित होती है? वस्त्र से संबंधित टेक्सटाइल सिटी होता है ना, ठीक है। ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। राजस्थान की सबसे बड़ी सर्वाधिक उत्पादन क्षमता वाली मिल है वो महाराजा उमेद सिंह। कौन सी है भाई? महाराजा उमेद सिंह है। तो ये सर्वाधिक उत्पादन क्षमता वाली मिल है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा का पूरा ही अच्छे से कॉपी में नोट कर लो, सारे के सारे याद कर लो दोस्तों। आगे देखिए यहाँ पे क्या आता है आपकी नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो राजस्थान की ये वाला पॉइंट हो गया है। कब मिल जो है ना ये महाराजा उमेद सिंह मिल, ये 1942 में पाली में, ये थोड़ा ये पॉइंट है ना ये थोड़ा उसमें रह गया, ध्यान रखना। आगे देखिए नेक्स्ट आपका आता है देश में सूती वस्त्र मिल की सर्वाधिक मिलें, सूती वस्त्र की सर्वाधिक मिलें महाराष्ट्र गुजरात में। देखो सूती वस्त्र हम साथ साथ में एक दो पॉइंट देश का भी दे दिया है ताकि आपका जो भी है जनरल नॉलेज वो बना रहे, महाराष्ट्र और गुजरात में। और राजस्थान में सूती वस्त्र की सर्वाधिक मिलें भीलवाड़ा में, ठीक है ना। टेक्सटाइल सिटी भी कहते हैं ना भीलवाड़ा को, भीलवाड़ा में कपड़े का काम बहुत ज्यादा होता है। यहाँ पे जो आती है ना आपकी साड़ियाँ हैं, कपड़ा जो भी है वो भीलवाड़ा में से। तो राज्य में सूती वस्त्र की सर्वाधिक भीलवाड़ा में। राजस्थान भारत का मैनचेस्टर वो बोस्टन अहमदाबाद को, ठीक है ना, मैनचेस्टर कहते हैं किसको? अहमदाबाद को। और तत्कालीन पूर्व का मैनचेस्टर कानपुर को, और मैनचेस्टर का इंग्लैंड का शहर सूती वस्त्रों की प्रसिद्ध, सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था ये इंग्लैंड का शहर जो है ना, इसलिए मैनचेस्टर इसको बोलते हैं। और राजस्थान का मैनचेस्टर भीलवाड़ा, राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर भिवाड़ी, ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ साथ में याद करते जाओ, नौकरी का सवाल है भाई, याद करना पड़ेगा। आगे देखिए दोस्तों, राजस्थान की वस्त्र नगरी, कौन सी नगरी? वस्त्र नगरी टेक्सटाइल सिटी भीलवाड़ा है। राज्य में कार्यशील करपों के हिसाब से सबसे बड़ी मिल है कृष्णा मिल। और आय की दृष्टि से राजस्थान में सूती वस्त्र उद्योग का स्थान कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग का स्थान है दूसरा, पहला रतन आभूषण, पहला रतन आभूषण और सूती वस्त्र उद्योग का दूसरा। आय की दृष्टि से सबसे ज्यादा जो है ना आप कपड़े पहनते हो वो उद्योग कौन से नंबर पे है? दूसरे नंबर पे है। पहला जो आप अंगूठी पहन रखी है उसके अंदर कौन सा है? रतन है, आभूषण है, ठीक है ना, ये वाला पहला है और ये वाला दूसरा है। कपड़े देखिए जो आभूषण लोग है ना, ज्वेलरी पहले नंबर पे पहनते हैं और कपड़े दूसरे नंबर पे पहनते हैं, इसलिए इसको याद रखना है, काफी बार आपसे पूछा जा सकता है ये। राज्य में कार्यशील करपों के हिसाब से ये देखो सारी चीजें ये वापस हो गया। नेक्स्ट देखते हैं राज्य की सूती वस्त्र मिलें। अब यहाँ पे आता है सूती वस्त्र मिलें कौन कौन सी है। एडवर्ड कॉटन मिल ब्यावर के अंदर 1906 में स्थापना हुई थी, अट्ठानवे में पूर्णतः इसको बंद कर दी गई थी ब्यावर के अंदर। कौन सी? Edward cotton. Vijaynagar cotton mill Ajmer के अंदर 1932 में और महालक्ष्मी कॉटन ब्यावर 1925 में। राजस्थान राज्य सहकारी कताई मिल गुलाबपुरा भीलवाड़ा में 1965 में इसकी स्थापना हुई थी। आपको सन थोड़ा सा देख लेना, कई बार क्या होता है कि सन पूछ लेते हैं, बट आपको यहाँ पे इनकी जो प्लेस है ना, इनकी जो कहाँ सिचुएटेड है ये आपको याद रखना है। श्री गंगानगर सहकारी कताई मिल हनुमानगढ़ 1978 के अंदर, गंगानगर सहकारी कताई मिल है वो गंगानगर भीलवाड़ा 1981 के अंदर होता है। यहाँ पे गंगापुर, ठीक है ना, कहाँ पे है, गंगापुर भीलवाड़ा के अंदर। उपरोक्त तीनों मिल्स सहकारी की हैं, ये तीनों की तीनों, ठीक है, ये आपको याद रखनी है। आगे आपका क्या आता है, महाराजा उमेद सिंह मिल कहाँ पे है भाई, पाली में है। कब स्थापना हुई थी, 1942 में हुई थी। उदयपुर कॉटन मिल उदयपुर के अंदर है, उदयपुर कॉटन मिल, और 1961 में इसकी स्थापना हुई थी। आदित्य मिल लिमिटेड किशनगढ़ के अंदर अजमेर, आदित्य मिल है वो किशनगढ़ अजमेर के अंदर है। उसके बाद में आता है दोस्तों शार्दुल टेक्सटाइल, टेक्सटाइल की बात कर रहे हैं यहाँ पे, शार्दुल टेक्सटाइल कपड़े को बोलते हैं, वापस बता रहा हूँ मैं। गंगानगर 1946 के अंदर, जोधपुर वुलन जोधपुर, ठीक है ना, और आधुनिक पॉलिटिक, पॉलिटेक्स आबू रोड सिरोही, ठीक है, ये तीनों भी आपको याद रखनी है। पूर्व का मैनचेस्टर ओसाका जापान और भारत का मैनचेस्टर कानपुर और दक्षिणी भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर, ये फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, कई बार हम पूछते हैं भाई मैनचेस्टर क्यों कहते हैं इनको, ठीक है। देखिए मेवाड़ टेक्सटाइल मिल कहाँ पर है, भीलवाड़ा के अंदर, और Rajasthan spinning and weaving mill Bhilwara 1960 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। Modern group mills Bhilwara, Manikyalal Verma textile industry Bhilwara, ये टेक्सटाइल ही चल रही है अभी तक तो। राजस्थान टेक्सटाइल मिल झालावाड़, और यहाँ पे 1968 के अंदर ये इनकी जगह है और इनके सन Mewar textile, Rajasthan spinning and weaving, ठीक है, ये सारी सारी आपको याद रखनी है और यहाँ पे इनके जो प्लेस है ना ये भी याद रखनी है। आगे देखिए गोपाल इंडस्ट्री मिल्स कोटा और मॉडर्न सिंथेटिक्स मिल्स है वो अलवर के अंदर, Jaipur spinning and weaving mills Jaipur के अंदर, पोदार स्पिनिंग मिल्स जयपुर के अंदर और बस स्टैंड स्पिनिंग मिल है वो नागौर और चूरू के अंदर है। चीनी उद्योग के लिए कच्चा माल किससे आता है, गन्ना व चुकंदर से। कहाँ से, गन्ना व चुकंदर से। ये थोड़ा सा आपको याद रखना है ये वाली चीज भी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए राजस्थान का कृषि आधारित, कृषि आधारित दूसरा कौन सा है, चीनी उद्योग है। अब किसकी बात आती है भाई, चीनी की बात आती है। विश्व में सर्वाधिक जो गन्ना है वो भारत के अंदर होता है, विश्व में सर्वाधिक गन्ना, सेकंड ग्रेड में बहुत पूछते हैं इनको। देश में सर्वाधिक गन्ना उत्पादन उत्तर प्रदेश के अंदर होता है, ठीक है ना। विश्व में तो भारत में, देश में उत्तर प्रदेश में और राजस्थान में गंगानगर में, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं यहाँ पे राज्य में सर्वाधिक गन्ना आ गया आपका गंगानगर, और राज्य के प्रमुख गन्ना उत्पादक जिले, अब कौन कौन से जिले हैं राजस्थान के अंदर गन्ना उत्पादक जिले कौन कौन से हैं, गंगानगर है, बूंदी, चित्तौड़, राजसमंद, झालावाड़ और उदयपुर। ये क्या है, गन्ना उत्पादक जिले हैं और राजस्थान की, और इनको याद करके रखना दोस्तों ये वाला पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट आता है राजस्थान की जो सार्वजनिक क्षेत्र की पहली चीनी mill, the Ganganagar sugar mill, कहाँ पर? गंगानगर में उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी। सहकारी क्षेत्र की, आपसे पूछेंगे सार्वजनिक क्षेत्र की है। यह मिल पहले निजी क्षेत्र की थी, उन्नीस सौ छप्पन के बाद इसे सार्वजनिक क्षेत्र की घोषणा की गई है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट आपको याद रखना है। राजस्थान की पहली सहकारी क्षेत्र की चीनी मिल, चीनी मिल की बात करिए सहकारी क्षेत्र की, केशवराय पाटन, कब? उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापना हुई है, कहाँ पे? बूंदी में। तीनों ही चीजें आपको याद रखनी है, बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया गया है वैसे इसका, दो तीन बार तो मेरे सामने आ गया है। नेक्स्ट है राजस्थान की कौन सी चीनी मिल चुकंदर से चीनी बनाई जाती है? राजस्थान की कौन सी चीनी मिल चुकंदर से चीनी बनाती है? इसके अधीन शराब व स्प्रिट बनाने का कारखाने भी है, तो द गंगानगर शुगर मिल, ये पॉइंट याद रखना वही आपको, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है अगला क्वेश्चन बनता है आपका यहाँ तक, विश्व में सर्वाधिक सीमेंट का आविष्कार इंग्लैंड। अब देखो ये तो अपने हो गए ये पॉइंट, ठीक है ना। अब आता है विश्व में सीमेंट वाली बातें आती है। सर्वाधिक सीमेंट कहाँ होती है? इंग्लैंड में। विश्व की सर्वाधिक सीमेंट है वो इंग्लैंड में। और विश्व की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री भी पोर्टलैंड शहर इंग्लैंड में, ठीक है। और भारत की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री मद्रास के अंदर। ये तीन पॉइंट याद रखना है, ठीक है ना। ये तो आपसे राजस्थान का जो है ना उसमें से कम पूछेंगे, लेकिन ये यहाँ से कड़ी से कड़ी जोड़ने के लिए लिया गया है, इसलिए भारत की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री कहाँ पे है भाई? मद्रास में। अब आएगी राजस्थान की, देखिए राजस्थान की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री लाखेरी बूंदी उन्नीस सौ पंद्रह के अंदर, चार पांच बार पूछ लिया गया ये वाला सेम पर्सन, ठीक है ना। विश्व में सर्वाधिक सीमेंट उत्पादक देश चीन और भारत है, और सर्वाधिक सीमेंट उत्पादक भारत में राजस्थान है, और राजस्थान में सर्वाधिक सीमेंट चित्तौड़ और नागौर के अंदर होती है। ये पॉइंट है जो है ना, चारों के चारों बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना है आपको। आगे देखिए नेक्स्ट आपका क्या आता है कि राजस्थान में प्रथम सीमेंट फैक्ट्री किस कंपनी द्वारा संचालित की गई? Cliff Nixon company, ACC association cement company. ये पॉइंट है, ये तो अपने हो गए तीनों के तीनों। यहाँ पे क्या है, प्रथम सीमेंट फैक्ट्री, तो यहाँ क्लिप निक्सन कंपनी है, ये याद रखना। राजस्थान में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन जेके सीमेंट निम्बाहेड़ा चित्तौड़, सर्वाधिक जेके सीमेंट आपके घर में जो है ना कट्टे पड़े हैं देखना, उस पर जेके सीमेंट लिखा हुआ है। फिर आता है राजस्थान में सीमेंट की सबसे बड़ी फैक्ट्री श्री सीमेंट ब्यावर के अंदर है, श्री सीमेंट। और सबसे कम उत्पादक वाला कारखाना श्री राम सीमेंट, श्री राम सीमेंट ये तो लगभग अब बंद सी हो चुकी है, लेकिन ये वाली चीजें हैं आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है यहाँ पे आपकी सीमेंट की सबसे बड़ी फैक्ट्री आ गया, ये तो सबसे पॉइंट हो गए। तो अब देखिए नेक्स्ट, यहाँ राजस्थान में सफेद, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे ध्यान रखना, सफेद सीमेंट की प्रथम फैक्ट्री गोटर नागौर के अंदर है और जेके व्हाइट सीमेंट दो जगह है ये बनती है। राजस्थान की सफेद सीमेंट की बात कर रही है। सफेद सीमेंट सर्वाधिक कहाँ होती है? खारिया खंगार जोधपुर में, और बिरला व्हाइट सीमेंट होती है वहां पर, ठीक है ना, खारिया खंगार जोधपुर के अंदर। सफेद सीमेंट का नवीनतम कारखाना मांगरोल चित्तौड़ के अंदर लगा है। राज्य में भविष्य में सर्वाधिक सीमेंट उत्पादन की संभावना कहाँ है? जैसलमेर और बाड़मेर के अंदर। राजस्थान में सीमेंट के सर्वाधिक उत्पादन के पीछे क्या कारण है भाई? जिप्सम व लाइमस्टोन की अधिकता। ये पॉइंट आपको याद रखना, ये वाला क्वेश्चन है, ताजा क्वेश्चन बना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, आपके एग्जाम में निश्चित रूप से पूछेंगे भाई। सीमेंट के सर्वाधिक उत्पादन होने का कारण क्या है? क्योंकि जिप्सम और लाइमस्टोन की अधिकता। खनिज आधारित उद्योगों में सर्व जो प्रथम है वो कौन सा? सीमेंट उद्योग है, खनिज आधारित उद्योगों में है, ये वाली चीज याद रखना आपको, ठीक है। ऊर्जा संरक्षण के क्षेत्र में किस कारखाने को दो बार गोल्डन पिकॉक पुरस्कार मिला है? श्री सीमेंट ब्यावर को। किसको मिला भाई? श्री सीमेंट ब्यावर को। इस तरह से दोस्तों ये क्या है, कारखाने, इनसे संबंधित क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना ही होगा गवर्नमेंट जॉब के लिए, ठीक है दोस्तों। इस तरह से वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना, लाइक करना। Thanks for watching.